चलिए तो बच्चा लोग, हम लोग national income and related aggregates पढ़ रहे थे भाई, एकदम लास्ट में आ चुके हैं। लास्ट टॉपिक है आपके पास नॉमिनल एंड Real GDP, साथ में GDP and welfare. तो सब कुछ बात करेंगे, एकदम डिटेल में बात करेंगे। प्लस जो आपके न्यूमेरिकल्स हैं नॉमिनल और Real GDP के, वो हम लोग बच्चा नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करेंगे, क्योंकि काफी सारे न्यूमेरिकल्स हैं। मैं चाहता हूं एक एक न्यूमेरिकल आपको अच्छे से सॉल्व करवा जाए, सो उसके लिए एक सेपरेट क्लास आपकी नेक्स्ट क्लास होगी। तो सबसे पहले बच्चा लोग अभी ये समझो कि ये नॉमिनल एंड Real GDP है क्या। देखो Nominal GDP बोलो, Real GDP बोलो, तो सबसे पहले क्यों ना यार जीडीपी को समझा जाए। जीडीपी का फुल फॉर्म तो सबको याद होगा। जीडीपी बोले तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। बच्चा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट याद है क्या? अगर नहीं भी याद है ना, तो जैसे हम लोगों ने रिलेटेड एग्रीगेट्स की डेफिनेशन पढ़ी थी ना, एकदम लास्ट से स्टार्ट की थी, इस टाइप से पढ़े थे, जैसे it is the goods and services produced within domestic territory of a country inclusive of depreciation, इसी प्रकार से पढ़ा था ना। सुनो, जीडीपी का मतलब जिसे हम लोग ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोलते हैं, उसका मतलब है एक अकाउंटिंग ईयर में। अब ध्यान दो बेटा, क्योंकि एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जीडीपी जो कि हम बार-बार न्यूज में सुनते हैं, बार-बार रियल लाइफ में सुनते हैं। तो अगर कोई हमसे पूछे भाई कॉमर्स के स्टूडेंट हो, जीडीपी क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए। जीडीपी बोले तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। एक अकाउंटिंग ईयर में टोटल कितने गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है। वापस से रिपीट कर रहा हूं, एक साल में टोटल कितने गुड्स एंड सर्विसेज बन रहे हैं वो आपके जीडीपी कहलाती है, वही आपकी जीडीपी कहलाती है। ठीक है, सो ये तो है जीडीपी। अब बात ये है कि ये भैया Nominal GDP क्या है और Real GDP क्या है। अच्छा बच्चा एक बात बताओ, क्या हम जीडीपी को कंपेयर कर सकते हैं? कंपैरिजन बोले तो भैया पिछले साल कितने के गुड्स एंड सर्विसेज थे और अभी के कितने गुड्स एंड सर्विसेज हैं। जनरली हम लोग यार जीडीपी को कंपेयर बेसिस पर ही कैलकुलेट करते हैं। हम ये देखते हैं कि पिछले साल की अपेक्षा अभी जीडीपी कितनी राइज हुई, यही तो देखते हैं ना भैया जीडीपी इतने परसेंट से बढ़ गई। पिछले साल के अकॉर्डिंग, बेस ईयर के अकॉर्डिंग कितना परसेंट, कितना परसेंट प्रोडक्शन में इंक्रीजमेंट हुआ, वही तो बोलते हैं जीडीपी बढ़ गई, है ना। तो जनरली हम यहां पर जब भी जीडीपी की बात करते हैं, जब भी कंपैरिजन की बात करते हैं, तो दो साल को लेके चलते हैं। जैसे करंट ईयर तो चल रहा है 2022, ठीक है, हम कंपैरिजन कर रहे हैं पिछले साल से यानी 2021 से। हो सकता है 2015 से भी कंपैरिजन कर सकते हैं, 2010 से भी कंपैरिजन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये है आपका 21 है प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर को ही हम लोग बेस ईयर बोलते हैं, जबकि 2022 है आपका करंट ईयर जो अभी आपका चल रहा है। ठीक है, आप ये बात भी जानते हो यहां पर गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस कुछ और होंगी, अभी गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस कुछ और होंगी। सपोज करो, मान के चलते हैं पेन की ही लेके चलते हैं, पहले जो प्राइस थी वो मात्र 8 रुपए थी पेन की, मान के चल रहे हैं। ठीक है, आज की डेट में जो प्राइस है पेन की वो है 10 रुपए। डिफरेंस तो है यार, पहले कम थी प्राइस, अब प्राइस ज्यादा है। ठीक है, मेरे को जीडीपी आप लोग बताना। सपोज करो यार अभी करंट ईयर में जो पेन का टोटल प्रोडक्शन हुआ ना, पेन का टोटल प्रोडक्शन हुआ ना करंट ईयर में, वो हुआ 1000 यूनिट्स, 1000 यूनिट्स। मैंने आपसे पूछा, मैंने कहा भैया जीडीपी बता दो, मैंने कहा जीडीपी बता दो कितने रुपए के गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ। तो आप कहोगे सर 1000 पेन है और 10 रुपए प्राइस चल रही है, तो 1000 इंटू टेन बोले तो 10,000, ये आपकी हो गई जीडीपी। ठीक है, सॉरी 1000 इंटू दस, ये हो गई आपकी जीडीपी। इसी को बच्चा हम बोलते हैं Nominal GDP, इसी को हम क्या बोलते हैं, Nominal GDP. बात समझ में आ गई। जब आप जीडीपी को, जब आप जीडीपी को बच्चा करंट ईयर के हिसाब से निकालते हो, किसके, करंट ईयर के हिसाब से कैलकुलेट करते हो, उसे बोलते हैं Nominal GDP. अब सेकंड कॉन्सेप्ट है आपके पास Real GDP का। ठीक है, प्रोडक्शन कितना हुआ था, 1000 यूनिट। अब बच्चे कह रहे हैं सर हमें तो 2021 से कंपैरिजन करना है, अगर आप प्राइस ज्यादा लेके चलोगे तो कंपैरिजन कैसे पॉसिबल है, फिर तो सीधा सीधा दिख रहा है जीडीपी बढ़ रही है। हाँ यार बच्चा, कॉन्सेप्ट तो सही है कि पहले के हिसाब से कंपैरिजन कर रहे हो तो यार प्राइस तो सेम रखो, तब तो पता चले ना कि प्रोडक्शन ज्यादा हुआ है या कम हुआ है। सही बात है भाई। एक काम करो यार, एक काम करो, अभी वापस से जीडीपी निकालो, वापस से जीडीपी निकालो। ठीक है, कितना होगा, 1000 यूनिट का प्रोडक्शन हुआ था, हम इसके साथ कंपैरिजन कर रहे हैं, इसके साथ क्या कर रहे हो बच्चा, कंपैरिजन कर रहे हो। चलो सो 1000 पहले प्राइस थी 8, 8 के हिसाब से ही निकाल लो यार, 1000 इंटू एट यानी प्रोडक्शन हुआ पिछले साल के प्राइस के हिसाब से 8000 रुपए का, है ना। इसे बोलते हैं बच्चा Real GDP, इसी को बोलते हैं real GDP. Real GDP, nominal GDP, अंतर समझ में आ रहा है। जब जीडीपी आप करंट ईयर की प्राइसेस के हिसाब से कैलकुलेट करते हो Nominal GDP, जब आप जीडीपी को बेस ईयर के हिसाब से प्रीवियस ईयर के हिसाब से कैलकुलेट करते हो उसे बोलते हो Real GDP.
ये ऐसा कर क्यों रहे हैं वो तो समझ गए, क्योंकि जीडीपी को हम प्रीवियस ईयर से कंपेयर कर रहे हैं। अगर सिर्फ और सिर्फ करंट ईयर से ही किया जाता क्या होता भैया, कंपैरिजन हम ठीक से नहीं कर पाते, क्योंकि पहले प्राइसेस कम थी, अब प्राइसेस बढ़ जाने की वजह से हो सकता है प्रोडक्शन तो कम हुआ हो लेकिन जीडीपी ज्यादा आए, बिल्कुल पॉसिबल है, है ना। तो इसलिए बच्चा हम लोग कभी-कभी कंपैरिजन के लिए बेस ईयर के हिसाब से भी जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं, जिससे बोलते हैं Real GDP. मे बी कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, रीड आउट करेंगे, डेफिनेशन रीड आउट करेंगे, साथ में आपकी बुक में जो एग्जाम्पल दिया ना वीके और टीआर जैन में, उसे भी रीड आउट करेंगे। आओ बच्चा, सो, सबसे पहले रीड आउट करो Nominal GDP. आ जाओ भाई, it refers to GDP at current price, nominal means current price, so it is the market value. अब यहां से पढ़ो, it is the market value of goods and services produced within domestic territory of a country inclusive of depreciation during the period of an accounting year. और नॉमिनल है तो करंट ईयर की प्राइस के हिसाब से पढ़ो। So it is the market value of final goods and services produced within the domestic territory of a country during the period of an accounting year as estimated using current year prices. Nominal है करंट ईयर प्राइस के हिसाब से, ठीक है। Current year prices are the prices prevailing during the price of estimation. तो जिस साल में हम जीडीपी को कैलकुलेट कर रहे हैं, एस्टिमेट कर रहे हैं, उसी साल की प्राइस को करंट प्राइस कहते हैं। बाकी फॉर्मूला कोई दिक्कत नहीं, P इंटू क्यू, कितनी प्राइस है कितनी क्वांटिटी है। एक हजार गुड्स बने थे दस रुपए के हिसाब से, दस हजार हो गई आपकी Nominal GDP. यहां पर आओ, रियल पर आओ, मेन आपको यह भी समझना है real GDP, real means at base year price, at previous year price. So again GDP है, it is the market price of goods and services produced within domestic territory of a country inclusive of depreciation during the period of an accounting year. और रियल है तो एट प्रीवियस ईयर प्राइसेस। समझ गए ना डेफिनेशन लिखनी कैसे, आओ रीड आउट करो। So it is the market value of final goods and services produced within domestic territory of a country during an accounting year or as estimated of base year prices. Base year, previous year एक ही बात होती है, ठीक है। Base year is the year of comparison. Base year क्या होती है, जिससे हम जीडीपी को कंपेयर कर रहे हैं। जैसे हमने लिया था ना दो हज़ार बाईस चल रही है, दो हज़ार इक्कीस से कंपैरिजन किया था, सो इक्कीस आपका बेस ईयर हुआ। और Real GDP क्या होता है, Q into P, same formula है, P के आगे स्टार नजर आ रहा होगा छोटा सा, है ना। स्टार का मतलब क्या है भैया, स्टार का मतलब है जो आपको प्राइस लेनी है, ध्यान रखना प्रीवियस ईयर की यानी कि बेस ईयर की लेके चलनी है।
आओ बच्चा थोड़ा सा और आगे बढ़ जाओ। सो, ये आपकी बुक में यार बकवास का एग्जाम्पल दे रखा है। सबसे पहले दे रखा है Nominal GDP. नॉमिनल बोले तो करंट ईयर की प्राइस के हिसाब से, ठीक है। नॉमिनल में क्या होता है, करंट ईयर की, तो यार ये दे रखा है ग्यारह बारह है, अठारह उन्नीस है, प्रीवियस ईयर ये होगा, इसी को हम बेस ईयर बोलते हैं, ये होगा आपका करंट ईयर। तो नॉमिनल है ना, Nominal GDP करंट ईयर के हिसाब से ही चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो पिछले साल की ये क्वांटिटीज दे रखी हैं तीन चीजों की, ये प्राइस दे रखी है, प्राइस इनटू क्वांटिटी किया होगा तो आपकी जीडीपी आ गई होगी, ठीक है। देखो बीस इंटू सौ दो हजार, सौ इंटू पांच पांच सौ, सबको प्लस कर दिया पांच हजार आ गया। ये तो थी प्रीवियस ईयर का हाल प्रीवियस ईयर के हिसाब से। अब करंट ईयर का है सो करंट ईयर के हिसाब से, जैसे बीस है, अभी करंट ईयर में प्राइस चल रही है हजार, तो बीस इंटू हजार बीस हजार। सौ है, प्राइस चल रही है अभी बीस, पहले प्राइस पांच थी अभी बीस है, तो ये वाली लोगे या ये वाली लोगे? अरे भैया नॉमिनल है यार, करंट ईयर की लो। सो सौ इंटू बीस दो हजार, पांच इंटू सोलह सौ आपका आठ हजार, टोटल करोगे तीस हजार। ये आपकी Nominal GDP. यानी जिस साल भी जीडीपी निकाल रहे हो उसी साल की प्राइस लेके चलनी है, कोई दिक्कत नहीं था, सिंपल सी चीज थी। ऐसे ही बच्चा जब Real GDP को देखते हैं ना, रियल, रियल का मतलब क्या था बच्चा? रियल का मतलब था बेस ईयर की प्राइस, प्रीवियस ईयर की प्राइस, है ना। तो अब आप जो भी प्राइस लोगे करंट ईयर में भी जो प्राइस लोगे वो प्रीवियस ईयर की लोगे बच्चा, ठीक है। देखो मैं आपको एग्जांपल की हेल्प से समझाता हूं। अभी देखो पहले से रफ कर दें, चलो। सो ग्यारह बारह है, अठारह उन्नीस है, ये हो गया प्रीवियस ईयर या फिर बेस ईयर, ये हो गया आपका करंट ईयर, ठीक है। प्रीवियस ईयर का हाल देख लो, सौ प्राइस है, पांच प्राइस है, पांच सौ प्राइस पे, इनके हिसाब से, ठीक है। मल्टीप्लाई करोगे, ये तो है पुरानी जीडीपी। अब इसके साथ कंपैरिजन कर रहे हैं, रियल का बच्चा मतलब ही कंपैरिजन होता है यार, कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो वीट का प्रोडक्शन हुआ तीस टन, प्राइस कौन सी लोगे? वीट वाली, यानी कि ये प्राइस कौन सी लेनी है रियल में, प्रीवियस ईयर की, बेस ईयर की। सो तीस इंटू हंड्रेड, ये देखो तीस इंटू हंड्रेड कितना आया, तीन हजार। फिर है दो सौ मीटर क्लोथ है, तो बच्चा क्लोथ, क्लोथ की प्राइस पहले कितनी थी, पांच, अभी भी पांच ही लेके चलना, प्राइस में चेंज ना हो जाए, अब प्रीवियस ईयर की लेके चलना है रियल में। सो दो सौ इंटू पांच ये आपका आ गया हजार। फिर आ, दस टन है शुगर, शुगर की पहले प्राइस कितनी थी, पांच सौ, अभी भी पांच सौ ही लेके चलना है। आप कहोगे सर यहाँ तो करंट ईयर की प्राइस दे ही नहीं रखी है, सारी प्रीवियस की प्राइस दे रखी है। बिल्कुल बच्चा, सो प्रीवियस ईयर की ही प्राइस लेके चलनी है। सो ये आ गया, ठीक है। टोटल करोगे नौ हजार आ गया। अब बच्चा लोग हो गया ना, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सिंपल हो गया। देखो जरा सो पहले जीडीपी थी पांच हजार, अभी जीडीपी है नौ हजार। आपसे कोई पूछे जीडीपी कितनी बढ़ी, भैया चार हजार बढ़ गई। परसेंटेज में निकाल दो, चार हजार अपॉन पांच हजार इंटू हंड्रेड, तो जितना भी आए शायद दो परसेंट या जितना भी आए, हाँ शायद बीस परसेंट है ना, तो जितना भी आए आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। Real GDP, nominal GDP शायद आप लोग समझ चुके हो, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत आए बच्चा बेहिचक बेझिझक कमेंट बॉक्स में लिखना जरूर भूलना, ठीक है। भूलना नहीं, मत भूलना यार। एक तो ये कैमरे के सामने इतना डर होता है ना कि लिख बोलना था कैमरे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, बोल दिया कमेंट बॉक्स में लिखना ही भूल जाना, समझ गए ना तुम लोग। चलो सो कोई भी दिक्कत परेशानी नीचे कमेंट बॉक्स में बताओगे। सो अभी बच्चा कन्वर्जन ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूंगा, सिर्फ फॉर्मूला देख लो यार, real GDP nominal GDP upon price index into hundred, formula देख लो, नहीं देखना है वो भी मत देखो। क्यों नहीं देखो? क्योंकि सर नेक्स्ट क्लास में आप न्यूमेरिकल्स करवाओगे तो हम आप पे पूरा भरोसा करते हैं कि आप नेक्स्ट क्लास में फॉर्मूला भी लिखवाओगे, तो परेशान मत हो, लिखना है ठीक है, नहीं लिखना है कोई दिक्कत नहीं बच्चा। बस ये एक लास्ट टॉपिक और समझ लो, बहुत पका चुका हूं ना थ्योरी में, लास्ट टॉपिक और समझ लो। सो अभी है GDP and welfare. बच्चा एक बात बताओ यार, हम सभी लोग जानते हैं, ये बात तो हम सभी लोग जानते हैं कि जीडीपी बढ़ती है, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है, तो आमतौर पे Welfare होता ही होता है। आमतौर पे इकोनॉमी का Welfare होता है, हमारा देश आगे बढ़ता है। बट क्या ये रियल में सच है? क्या हमेशा ऐसा होता है कि जीडीपी बढ़ने से देश आगे बढ़ता है, गरीबों का कल्याण होता है? क्या हमेशा ही ऐसा होता है? क्या जीडीपी को ही हम Welfare का मेजर मान सकते हैं? आप कहोगे सर बिल्कुल मान सकते हो, क्योंकि यार कोई भी एक्टिविटी देखो देश में, सब चीज जीडीपी पे ही डिपेंड करती है, हर एक चीजें प्रोडक्शन पर ही डिपेंड करती है, चाहे तो वो लोगों का एम्प्लॉयमेंट हो, चाहे लोगों की इनकम हो। प्रोडक्शन ज्यादा होगा, एम्प्लॉयमेंट ज्यादा होगा, इनकम ज्यादा होगी, लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होगी, सारी बातें होंगी यार। सही भी है एक हद तक, लेकिन फिर भी कहते हैं ना, जब किसी चीज के फायदे होते हैं तो उसकी कुछ लिमिटेशंस भी होती हैं, कुछ उसके नुकसान भी होते हैं। तो जीडीपी से मानते हैं कि Welfare होता है, बट कुछ लिमिटेशंस भी हैं और लिमिटेशंस इंपॉर्टेंट भी हैं, ठीक है। सो बात करेंगे लिमिटेशंस की और साथ-साथ लिख भी लो इस पर इंपॉर्टेंट, ठीक है। और यहां तो मैंने लिखा है सिर्फ इंपॉर्टेंट, इसमें एक आखिरी पॉइंट है एक्सटर्नलिटीज, पहले ही लिखो इसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक्सटर्नलिटीज तो सिर्फ इंपॉर्टेंट है, बट सही खतरा तो यहां पर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो बात कर रहे हैं लिमिटेशंस के, ठीक है।
पॉइंट आओ, सबसे पहला है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। देखो बच्चा, इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम समझते हो यार, अमीर और अमीर होते जा रहे हैं, गरीब और गरीब होते जा रहे हैं, जीडीपी बढ़ तो रही है बट उसका बेनिफिट रिच पर्सन्स तक ज्यादा हो रहा है, गरीबों तक नहीं हो रहा है। क्या ऐसे जीडीपी बढ़ने का कोई फायदा है? आप कहोगे सर नहीं है कोई फायदा, क्योंकि गरीब तो बेचारे एसेंशियल ऑफ लाइफ के लिए तरस रहे हैं, उनके पास बेसिक नीड्स वाली भी चीजें नहीं है, रोटी कपड़ा मकान शिक्षा स्वास्थ्य, इनके पास तो ये भी नहीं है, फिर जीडीपी बढ़ने का क्या फायदा? तो बिल्कुल सही है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम अगर अनइक्वल है तो GDP and welfare से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। इनकम डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा सा इक्वल करना पड़ेगा, गरीबों को भी थोड़ा सा आगे लाना पड़ेगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट आओ, सेकंड पॉइंट है हमारे पास आ, कंपोजिशन ऑफ जीडीपी। कंपोजिशन बोल दो यार, या फिर कंपोनेंट बोल दो, है ना, कंपोनेंट्स में भी कोई दिक्कत नहीं है। देखो यार, जीडीपी के कुछ कंपोनेंट ऐसे होते हैं, जीडीपी में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनसे यार जीडीपी तो बढ़ रही है, जिनसे जीडीपी तो बढ़ रही है, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन तो हो रहा है, लेकिन हम लोगों को, हमारे देश की जनता को कोई भी डायरेक्ट सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा है। एग्जाम्पल देता हूं, बुरा मत मानना, ठीक है, एग्जाम्पल से बुरा सुनो पहले। देखो यार, हमारे देश की डिफेंस है, डिफेंस बोले तो आर्मी की बात कर रहा हूं, आर्मी के ऊपर करोड़ों और मैं तो कहता हूं मिलियन करोड़ों रुपए खर्च किया जाता है, ठीक है। टैंक्स, गोला बारूद, बहुत सारी चीजें बनती हैं यार, है ना। अभी राफेल बने, पता नहीं कितने करोड़ों का सौदा था। ये बताओ, क्या इससे हमें कोई डायरेक्ट सेटिस्फेक्शन मिलता है? हमारे देश के गरीब यार भूखे मर रहे हैं, क्या उन्हें कुछ मिला? अगर यही करोड़ों रुपए, यही मिलियन करोड़ों रुपए हमारे देश के अंदर खर्च किए जाते लोगों पर, तो आप समझ सकते हो बहुत कुछ बेनिफिट हो सकता था। लेकिन सुरक्षा के लिए मैं ये नहीं कहूँगा ये जरूरी नहीं है, भाई बिल्कुल जरूरी है, बट मैं बात कर रहा हूँ GDP and welfare की। तो डिफेंस गुड्स से जीडीपी तो बढ़ रही है, कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जिनसे जीडीपी तो बढ़ती है, लेकिन हमें कोई भी डायरेक्ट सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता। बट हाँ यार, इनडायरेक्टली ही सही, हम सभी लोग सुरक्षित हैं। मैं पढ़ा रहा हूं, आप सामने बैठ के पढ़ रहे हो, तो वो सिर्फ और सिर्फ हमारे देश की आर्मी की वजह से, तो बहुत अच्छा है, ठीक है। बट हाँ, जीडीपी के लिहाज से देखो तो जीडीपी तो काफी हद तक बढ़ रही है, करोड़ों में बढ़ रही है, बट उससे हमारे देश की जनता को कोई भी डायरेक्टली सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता। और आओ नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस, बच्चा लोग अभी भी यार ग्रामीण क्षेत्र में, कई गांवों में, कई पिछड़े इलाकों में लोग नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस करते हैं। भैया मेरे से पेन ले लो, तुम बदले में अपना पेन दे दो, यहां से एक सामान दे दिया, वहां से एक सामान ले लिया। प्रोडक्शन उनने भी किया था, प्रोडक्शन हमने भी किया था, हमने गेहूं का ज्यादा किया तो मेरे से गेहूं ले लो, तुमने भैया चावल का प्रोडक्शन ज्यादा किया, तुम चावल मुझे दे दो। जब नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस होते हैं ना, तो बेटा भले प्रोडक्शन तो हो रहा है लेकिन वो जीडीपी में इंक्लूड नहीं हो रहा है, क्योंकि हम उसकी मॉनेटरी टर्म नहीं जान पा रहे हैं, हम ये नहीं जान पा रहे हैं कि कितने रुपए की ट्रांजेक्शन हुई है। तो ये भी यार एक बड़ी समस्या है। एक लास्ट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक्सटर्नलिटीज। सुनो, इस पर तो मैं आपसे बार बार कहूंगा कि भाई थोड़ा ही नहीं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक्सटर्नलिटीज का मतलब क्या होता है? वो सारे एक्सटर्नल फैक्टर, ध्यान दीजिएगा, वो सारे एक्सटर्नल फैक्टर जिसके लिए हम कुछ भी पे नहीं करते, वो सारे एक्सटर्नल फैक्टर जिसके लिए हम कुछ भी पे नहीं करते बट हमें हमारी लाइफ पे इंपैक्ट करते ही करते हैं, वो आपकी एक्सटर्नलिटीज कहलाती हैं। हम कह सकते हैं कुछ बाहरी तत्व जो हमारी लाइफ को इंपैक्ट करते हैं। आप सोचोगे सर बाहरी तत्व आपको इंपैक्ट कर रहे हैं, आप उसके लिए पे भी नहीं कर रहे हो ना भाई, तो यार ये चीज पॉजिटिव भी हो सकती है, निगेटिव भी हो सकती है। मैं क्या समझाना चाह रहा हूं अभी एग्जाम्पल के द्वारा समझोगे। देखो यार, मैं बड़ा अच्छा इंसान हूं, आप लोग भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, है ना, मजाक वाली बात में खैर। और बच्चा मेरे पड़ोस में एक बहुत ही अच्छा बच्चा भी रहता है, ठीक है, उसका नाम है सुमित, पड़ोस में ही रहता है। उसने क्या किया, अपने घर के पीछे बढ़िया सुंदर सा गार्डन बनाया। अब पंकज भैया तो पंकज भैया देखा दीवार से कूद के, ओ भैया गार्डन बनाया, बहुत बढ़िया। हम क्या करते हैं, डेली शाम को घूमने निकल जाते हैं उनके गार्डन में, है ना, बनाया उनने, फायदा किसे मिल रहा है, मुझे। कोई पैसे दे रहा हूं ना भैया, स्टूडेंट है यार सुमित यार, उसे किस बात के पैसे। तो दैट इज पॉजिटिव एक्सटर्नलिटीज। भैया बनाया पड़ोस ने, फायदा आप उठा रहे हो और आप उसके लिए कोई भी पे नहीं कर रहे हो, तो पॉजिटिव एक्सटर्नलिटी क्या जीडीपी में इंक्लूड होगा? भैया कहां से करोगे, कुछ पे तो किया नहीं है, बट हाँ सर्विस आप पूरी पूरी ले रहे हो, है ना, बहुत बढ़िया। अच्छा ऐसे नेगेटिव की बात करते हैं। एक और मेरा पड़ोसी, पड़ोसी एक और नाम, नाम क्या रख लूं मैं, चलो सपोज करो श्याम नाम का लड़का है, पड़ोस में ही रहता है, ठीक है। उसने क्या किया, एक घर में ही एक छोटी सी लेदर इंडस्ट्री खोल ली। भैया जूते वूते बनाता है यार लेदर के, पड़ोस में ही खोली है नालायक ने, ठीक है। अब क्या करता है, जो भी उसके वेस्ट मटेरियल वगैरह होते हैं ना, बस यूं ही नालियों में बहा देता है, यूं ही रोड पे फेंक देता है। वेस्ट मटेरियल लेदर का, आप समझ सकते हो लेदर कितनी बदबू मारता है यार, कितना पॉल्यूशन होता है यार। अब वो जो पॉल्यूशन का धुआं है ना, वो जो वेस्ट मटेरियल है ना, वो भैया जान हमारी मुश्किल में डाल रखा है उसने।
क्या हुआ? हमने तो कुछ नहीं किया, हमने तो कुछ पे नहीं किया, बट फिर भी वो हमारी लाइफ को निगेटिवली इंपैक्ट कर रहा है। ये नेगेटिव एक्सटर्नलिटीज कहलाती हैं। तो दोनों एग्जाम्पल याद रखोगे, दोनों पड़ोसियों को याद रखोगे, एक था सुमित और एक था श्याम, एस स्क्वायर याद रहेगा ना। Positive externality, negative externality. Externalities means वो सारे एक्सटर्नल फैक्टर जिसके लिए आप पे तो कुछ नहीं करते हो बट हमारी लाइफ को इंपैक्ट करते हैं। तो बच्चा लोग फिलहाल आज की क्लास में इतना ही। आप सभी लोगों की रिक्वेस्ट पे पीडीएफ तो मैं हमेशा ही सेव करता हूं, आज भी सेव कर लूंगा ताकि आप लोगों को प्रोवाइड कर सकूं। सो, बच्चा लोग आज की क्लास अटेंड करने के लिए बहुत सारा ढेर सारा धन्यवाद। और हाँ, नेक्स्ट क्लास इस चैप्टर की लास्ट क्लास हम बात करेंगे न्यूमेरिकल्स की, Real GDP और Nominal GDP की। तो आज की क्लास समझ में आई हो, क्लास अच्छी लगी हो तो बच्चा लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, साथ में फेसबुक पर, Instagram पर और Telegram पे, मतलब कहीं छोड़ना मत यार, सब जगह ज्वाइन कर लेना। सब चीज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, ठीक है। साथ में Google Play Store app download कर लो अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए है तो। बाकी बच्चा लोग आज की क्लास अटेंड करने के लिए आप सभी का ढेर सारा धन्यवाद।